हेलो एब्रिवन, मैं प्रियंका एक पर फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Study24 Official में आज की इस वीडियो में बात करेंगे DSSSB ने यहां पर नोटिस निकाले हैं इस वीडियो में हम दो नोटिस यहां पर कवर करने बाले हैं तो इसमें हम डिस्कस करेंगे उससे भी पहले आपको बताना चाहूंगी अगर आप हमारे Study Group के साथ जुड़ना चाहते हैं तो Study Group का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जिसमें हम आपको डेली बेसिस पर Quiz प्रवाइड करवाते हैं साथ में Current Affairs भी आपको Free of Cost प्रवाइड किये जाते हैं तो इन सभी का फायदा आप ले सकते हो हमारे Group के साथ जुड़के अब हम यहां पर बात करते हैं DSSB ने जो नोटिस निकाले हैं सबसे पहले तो हम इस नोटिस की बात करते हैं इसमें जो अगर हम यहां पर देखना चाहें तो यह Coriandum जारी किया गया है जो यहां पर दिया भी गया है तो नोटिस डेटेड 23-12-2021 फोर दे पोस्ट ऑफ TGT उर्दू फिमेल पोस्ट कोड जो है 53-21 इसमें अगर हम देखते हैं यहां पर सब कुछ लिखा है EWS category के लिए यहां पर इन्होंने जो बताया है अगर हम detail में यहां पर देखना चाहें सबसे पहले तो इसमें जो देखी थी हमने 108.33 लेकिन अब अगर आप देखते हैं इस तरह से इसको रीड किया जाएगा इस पर मेरिट, the minimum cut-off marks for uploading of e-dozier only who qualified each section that is section A and section B तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि no qualified suitable candidate found in the merit other than those who have been shortlisted under your category as per their own merit if any तो यहां पर यह कोरियंडर्म जारी किया गया था जो कि PGT post of TGT उर्दू female और post code इसका दिया गया है 53-21 यह तो हुआ हमारा यह notice इसके बाद second notice कि अगर हम यहां पर बात करना चाहें second notice हम यहां पर देख सकते हैं यह role numbers दिये गये हैं और साथ में सामने इनको remarks भी दिये हैं इन यह जो role number हैं कि candidates हैं इनको rejection list दे दी गई है क्योंकि इन्होंने अपने e-dozier में अपने documents को submit नहीं किया था और यह जो हम देख सकते हैं यह notice है हमारा scientific assistant biology under post code 25-21 in forensic science laboratory तो यह जो rejection notice number है 128 scientific assistant biology और under post code यह सब कुछ दिया गया है तो इस तरहां से आज की इस वीडियो में हमने दो notice यहां पर cover किये हैं उमीद करती हूँ आज की वीडियो आप सभी के लिए helpful हो आप मिलेंगे next वीडियो में